Beauty culture 2nd year 2nd year subject code 204 topic physical form classification of cosmetics Mycel Flynnets फ़र्छना गुपत्न लेकट्र बूटी दिक्र कॉलीज अजमिर Cosmetics ko physical form के अनुसार वर्गिक्रत किया गया है फर्स्ट है इमल्शन, इमल्शन दो या दो से अधिक आपस में घुल्लेंशील प्रधारतों का इस्थाई मिश्रन होता है अधिकतर जो भी क्रीम्स बनती है हमारी वो इमल्शन से बनी होती है क्योंकि ओईल और वाटर को मिलाकर बनाई जाती है कुछ ऐसे प्रधारतों को मिलाया जाता है जिनकी सोखने की शमता अधिक हो क्योंकि पाउडर में हम पर्फ्यूम भी मिलाते हैं और कुछ पाउडर में हम कलर भी मिलाते हैं जैसे compact powder, अगर color हम liquid मिलाते हैं, तो powder के साथ मिलाकर, हम उसको सुखाते हैं, और फिर उसको पीसा जाता है, और dry color मिला रहे हैं, तो color मिलाकर mixer में पीसा जाता है, नेक्स्ट है हमारा stick form, stick form में हम lipstick और dio sticks और जो भी stick form में cosmetic बनता है, वो सब stick form में आते हैं, stick form में cosmetic बनाते से में इस बात का धिहान रखा जाता है, कि उसका melting point इतना high होना जाता है, कि वे गर्मी के मौसम में पिखले लेने हैं, next है हमारा cake, cake form में cosmetic अगर हम बना रहे हैं, तो इसमें powder को मिला करके, उसमें color मिलाते हैं, और फिर उसको compress किया जाता है, उस cosmetic को, जैसे eyeshadow kit आते हैं, तो कंप्रेस करके उनको दबा करके फिर बनाया जाता है, कुछ foundation जो होते हैं, वो भी cake form में भी बनाया जाते हैं, और liquid form में भी बनाया जाते हैं, next is oil, oil में hair oil और website jellies आते हैं, तो oil में बनाती समय इस बात का ध्यान रखा जाता है, कि वो oil गाड़ा नहीं हो, लगाने में आसान हो, और चिपचिपा भी नहीं हो, next is suspensions, suspension form में powder प्रधार्टों को पानी में gilisrol, alcohol और glycol को घुलकर solutions बनाया जाते हैं, suspension में liquid powders होते हैं, calamine lotions होते हैं, paste में toothpaste, clay paste, facial mask इस तरह के cosmetics आते हैं, और इनको बनाती से में यह ध्यान रखा जाते हैं, कि यह बहे नहीं, और ना ज्यादा hardo, और ना ज्यादा इतने liquidों की वो बहने लग जाए, और सभी प्रधार्टों जो भी इसको बनाने में मिलाए जाते हैं, वो मिलने के बाद वो paste एक सार होना चाहिए, अलग अलग नहीं, next है soap, soap में shaving soaps भी होती है, toilet soaps भी होती है, soaps जो है fat, oil और fatty acids के साथ उदासी करण करके बनाई जाती है, फिर है solutions, ठोस प्रधार्टों को पानी के साथ मिलाकर गरम किया जाता है, जो भी हम इसको बनाने में solutions बनाते हैं, कोई भी, तो उसमें अगर हम कोई heart cheese या heart chemical मिला रहे हैं, तो उसको पानी के साथ मिलाकर पहले गरम करते हैं, ताकि भी अच्छी तरह से घुल जाएं, और घुलने के बाद उसमें प्रधार्ट और पानी अलग अलग ना दिखाई दें, उसके बाद है mucilis, mucilis का प्रयोग solution को गाड़ा बनाने के लिए के जाता है, कोई भी solution हम बना रहे हैं, तो उसमें हम गाड़ा बना है, उस कॉस्मेटिक को हम गाड़ा बना है, इसमें अधिकतर जो कॉस्मेटिक साते हैं वह होते हैं, वेवसेट्स, लोशन्स, next हम अब हम डिटेल इसको पढ़ेंगे, उसमें first है हमारा इमल्शन, या अधिक आपस में अगुलेंशिर प्रधारतों का, स्थाइव मिश्रण होता है, अधिकतरे greens इमल्शन म Girish cream होती हैं, इन में बहुत कम मात्रह में तीसरा प्रधारत काम में लिए जाता है, तीसरा प्रधारत मिजिलेजेस, emulsion को बनाने में और उसको इस॥ायतवता प्रतान करने में mucillases mehetopun bumica निबाता है emulsion में water phase and oil phase होता है और emulsion बनाने के दोनों के दोनों यानी oil phase और water phase के अंतर मुखी तन आपको कम करना परता है ताकि एक लिक्विट के कंट दूसरे लिक्विट में अच्छी तरह से समा जायें। यदि इसमें और वाटर ज्यादा मात्राँ है तो यह और यदि वाटर कम और युड़्न ज्यादा हैं तो यह यह वाटर इन ऑयल इंमल्शन कहलाएगा। जैसे मॉस्चिराइजर, इमल्सिफायर के रूप में बोरेक्स, गम, ट्राइथलोनमाइन, जिलेटिन आधी काम में लिये जाते हैं नेक्स्ट है हमारा पाउडर ये बनाना तो असान है और इसे बनाते समय लिक्विड प्रधार्तों को उन पाउडर प्रधार्तों में मिलाए जाता है, जिनकी सोखनी की शमता जाता है कलर को पानी में मिलाया जाता है और फिर सुखा कर पीसा जाता है दूसरी विदी में पाउडर और कलर को अगर कलर हमारा ड्राय है तो पाउडर को और कलर को मिक्सर में पीसा जाता है और फिर मिलाया जाता है थोड़े से पाउडर में पहले हम कलर मिलाएंगे और उसको फिर मि में इस वीधी में ध्यान रकाते जाता है कि color पूरे शर्ण में समान रूप से मिल किसी भी प्रकार के कंड ना रह जाय। को कलर के कंड उसमें ना रह स्टिक का melting point इसका melting point इतना जादा होना चाहिए कि गलमी के मोसम में भी पिग इसको बनाने के लिए रेजिन, बीज वैक्स आधी प्रधार्तों को काम में लिया जाता है। वैक्स की पूरी जानकरी होना आवशक होता है। और इस्टिक बनाने से पहले लो, मीडियम, हाई का कॉम्बिनेशन बनाया जाता है। जो की शारीरिक ताप पर आसानी से इस्तमाल किया जा सके। वैक्स के साथ हम जब भी कोई ची इस्टिक फ़र्म में बनाते हैं, तो वैक्स के साथ हमको उसमें लूब्रिकेंट्स यानि की चिकनाई देने वाले प्रधार्त भी डाले जाते हैं। ताकि लिप फैलने वाली शमता आसानी से लग जाए इस इसकी शमता को बनाया रखे या बढ़ा ही जा सेगे उसकी फैलने की शमता को। नेक्स्ट है केक आईशेडू, कॉम्पेक्ट फेस पाउडर, यह केक फॉम के होते हैं। इसमें ब्लेशर भी आते हैं। और इनको दबाकर बनाया जाता है। केक बनाने के दो तरीके हैं। ड्राइ मैथडू, इस मैथड में पाउडर में कलर मिलाकर अच्छी तरह मिक्स किया जाता है। अब इस मिक्सर को पर्फ्यूम और लिक्विड पैट्रोलेटम के साथ अच्छी तरह रब किया जाता है। और पूरे माटेरियल को माइलिंग एक्विपमेंट में से तब तक पास किया जाता है। जब तक कि प्रोडेक्ट पूरी तरह से मिलना जाए। इसके बाद गम तयककेंट के साथ मिलाये जाता है। उसके बाद समफून प्रदहरतों को compressed किया जाता है, यानि की दबाया जाता है। है इसी का next मेतरड है, हमारा पहला मेतरट तौर ड्राइ मेतरड, हमारा दूसरा मेतरड हे वैट मेतर। इसमें powder वे color वे water को मिलाकर semi liquid paste बनाया जाता है इस paste को filing process में pass किया जाता है फिर drying trace में एक समान layer में फैला दिया जाता है इस tray को 130 degree dry में रख दिया जाता है फिर यह सूप जाता है फिर इसे निकाल कर इसमें perfume mix के जाता है फिर इसे cake form में compressed कर दिया जाता है कोस्मेटिक का यह है प्रकार प्राइब वेब सेट लोशन के लिए होता है इसके लावा इसका प्रयोग सॉलुशन को गाड़ा करने और वैनेशिंग क्रीम को फूल आवा बनाने के लिए किया जाता है इसको बनाने में तीन मुख्य समस्या आती है सूखेवे गम या सीड्स में से प्रधार्तों को निकाला जाता है दूसरा इनका शुद्धिकरण किया जाता है तीसरा इनका संद्रक्षन किया जाता है इसको निकालने के लिए ठंडा या गरम पानी उप्योग में लिया जाता है गरम पानी का प्रयोग करते समय इन बातों का दिहान रखना चाहिए कि पानी बहुत अतीक गर्म ना हो क्योंकि अतिक गर्म पर वे अपने गुण खो देता है इसके अलावा गर्म पानी में गर्म पानी की जो अशुतियां होती हैं वो भी उसमें घुलंशील हो जाती है और बैक्टिरिया की व्रद्दी को रोकने के लिए इसमें preservative डाले जाते हैं नेक्स्ट है हमारा jellies jellies gum से या petroleum से बनी होती हैं petroleum से बनी jelly नमी रहीत होती है ये पारदशी होने के कारण jelly कहलाती है गाड़ी होने के कारण इसे बनाना और संद्रक्षित करके रखना मुश्किल होता है इसकी गाड़ेपन को कम करने के लिए wax oil या paraffin oil मिलाए जाते हैं next है हमारा suspensions cosmetic की suspension form में calamine lotion आते हैं इसके powder प्रधारतों में keoline, chalk powder, titanium dioxide, zinc sulfide, zinc oxide, methanol आधी काम में लिये जाते हैं इन powder प्रधारतों में पानी में glycerol, alcohol, glycosin को घोल कर solution बनाया जाता है next है solutions solutions में after shave lotion, skin toner बनाती समय ठोस प्रधारतों को पानी के साथ अच्छी तरह से boil के जाता है जिसे की वे पानी में अच्छी तरह से mix हो जाए try प्रधारत जब तक बारिक पिसा होता है तो solution अच्छा बनता है तता प्रडेक में किसी भी प्रकार के धपे ना हो इसके लिए liquid को पहले ही filter कर दिया जाता है फिर इसमें powder प्रधारतों को मिलाया जाता है next है हमारा paste clay paste, facial mask, toothpaste form के example है इसके और paste बनाते समय हमें इन बातों का धियान रखना चाहिए कि आवशक बहाव ना हो, paste जादा कठोर ना हो और paste के सभी प्रधारत एक सातों, mix हों आपस में अलग-अलग ना दिखें paste बनाते समय सबसी बड़े ही समस्या उसके गाड़ेपन को निर्धारित करने में होती है paste के formula में dry प्रधारतों की मात्रा लगबग 30% तक होनी चाहिए जैसे dry प्रधारतों की मात्रा बढ़ती जाती है वैसे वैसे paste का गाड़ापन भी बढ़ता जाता है और एक पॉइंट पर आकर paste का बहाब खतम हो जाता है और वैसे कठोर हो जाता है paste को बनाने में उसके physical reaction को control करना कठिन होता है क्योंकि यह reaction तयार प्रधिक में कुछ समय बाद भी हो सकते है क्योंकि कुछ प्रदार ज्यादा और अफ्शोशक होते हैं जो जल्दी ही सोख लेते हैं next है हमारा सुप fat oil, waxes, oil, fatty acid, आधी का शार के साथ उदासी करन करने पर क्यों इत्पाद हमें प्राप्त होते हैं वो सोप कहलाता है क्योंके क्योंकि में प्रइज जो सोप काम में लिये जाते हैं वे fatty acids के sodium और potassium के लवन होते हैं प्रड़ लिते हुं सकतूओ कुपर स्गे हैं कि कि ष भी खिलूर छूब है कि उपते हैं स्प्रति हैं